अब की तो हमने भाई कमर तोड़ के काम किया, जम के होली खेली और फिर बिस्तर पकड़ लिया। आपको तो बता ही दिया था कि फरवरी में हम काफ़ी हफ्ते जो हैं बाहर रहे थे। बहुत मज़ा आया था दोस्तों, घर गृहस्थी के झंझट से दूर, रूटीन डिफरेंट हो गई थी, काफ़ी एंटरटेनमेंट हुआ। लेकिन घर पहुंचते ही जब घर में कदम रखा तो ऐसा लगा कि सब तरफ से कामों की बौछार होने लगी। काफ़ी लंबे समय से घर जो बंद था तो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। होली के भी केवल एक हफ्ते बचे हुए थे। काम कहाँ से शुरू करें, कैसे हल्का हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। और सीज़न भी चेंज हो गया था तो सब तरफ वुलन कपड़े भी ऐसे ही पड़े हुए थे। कैसे क्या करें कि सब काम जो है समय से निपट जाए, होली के भी मज़े ले लिए जाए। तो इसके लिए सोचा कि सबसे पहले घर की सफाई कर लिया जाए ताकि फिर दोस्तों बैठ कर के लिस्ट बनाया कि किस तरीके से पाँच दिन में ही घर के सारे काम निपटा लें, क्योंकि एक दिन तो भाई शॉपिंग के लिए भी रखना था। तो सबसे पहला काम हुआ कि वॉशिंग मशीन लगाई और जितने भी वुलन कपड़े थे, ब्लैंकेट्स थे, उन सबको साफ़ करके ज़रूरत के मुताबिक पैक करके रखा। इससे दोस्तों घर जो था वो थोड़ा हल्का हल्का फील होने लगा, अच्छा लगा। साथ में जो गर्मियों वाले कॉटन कपड़े हैं उनको निकाला और दोबारा से उनको अलमारी में अरेंज करना पड़ा। इन पूरे कामों में हमको दो दिन तो लग ही गया, क्योंकि साथ साथ दोस्तों ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर तो बनता ही बनता था और उसके साथ गार्डनिंग का भी मेरा काम चल रहा था। ऐसे ही उजेला होता था, सिक्स फिफ्टीन में होने लगता था हम लोग के इलाके में, तो जो है हम छत में पहुंच जाते थे और एट थर्टी तक काम लगातार करते थे। शाम को भी ऐसे ही पाँच बजे जो था, जब तक थोड़ा अंधेरा ना होने लग जाए तब तक काम करते थे। अब जो था मेरे पास बचा रात का समय और थोड़ा बहुत दोपहर का समय, उसमें दो, दोस्तों मैंने अपनी की तैयारी शुरू करी। होली में जब तक देखिए गुजिया, चिप्स, पापड़ ये सब ना बनाएं तब तक फिर होली वाला जो फीलिंग होती है, मज़ा होता है, जोश होता है, वो आता नहीं है। और अब की तो देखिए मैंने घर में खोआ भी बना ली। खोए को जो था ऐसे ही बगल में इंडक्शन में चढ़ा दिया था, धीरे धीरे देखते रहे तो उसके साथ मठरी वगैरह भी बन रहे, बना रहे थे। एक्चुअली छोड़ के जाने में डर लगता था कहीं ऐसा ना हो लग जाए, जल जाए नीचे से, ज़रा सा जल जाता दोस्तों तो पूरा खोआ बिगड़ जाता। ये होली से मैंने एक दो दिन पहले ही बना करके इसको फ्रिज में रख दिया था। साथ में रात के समय जो थे आलू के चिप्स भी बनाए। अच्छा, जब अकेले ही सारा काम करना होता है तो कभी भी एक साथ बहुत सारा काम ना लेके बैठे, बल्कि थोड़ा-थोड़ा करें। तो वही मैंने डिसाइड करा। आलू तो मंगवा लिए थे मैंने, दस किलो के लगभग मंगवा लिए थे, लेकिन ये था कि जितना करते बनेगा उतना थोड़ी-थोड़ी तैयारी शुरू करेंगे।
तो एक साथ मैं दो किलो के लगभग ऐसे ही लेकर के बैठी थी, इनको छील लिया हमने। अच्छा इस समय जो था रात के समय हम शूट कर रहे थे, मुझे धूप इसको मैं ज़्यादा दिखा नहीं पाई और कद्दूकस कर लिया। आपकी जो था ये प्लेन वाली डिज़ाइन ही हमने निकाली है और दोस्तों इतने बढ़िया चिप्स बने हैं कि बिल्कुल काले नहीं पड़े हैं। तो इसकी तो वैसे मैंने पूरी रेसिपी शूट करी थी, लेकिन एडिट का उस समय टाइम नहीं मिला, होली बीत गई तो मैंने सोचा अब लोगों के जोश ख़त्म हो गया होगा होली का सामान बनाने के लिए। घर के अंदर ही कमरे में बनाया है, काले नहीं पड़े हैं मेरे एक भी चिप्स। तो अगर आप चाहोगे तो इसकी रेसिपी हम शेयर कर देंगे किसी अलग से शॉर्ट वीडियो में बना करके। तो यहाँ पर इसको मैंने बॉईल कर लिया था सिंपली, और बॉयल देखिए जब करते हैं ना, इसको छू के देखते हैं, हल्का सा नाखून जाने लगता है तो इसका मतलब ये रेडी हो गया है। और फिर दोस्तों इसको जो है निकाल लिया, गैस से उतार करके छान लिया ये हमने। अब जब ठंडा हो जाएगा तो इसको जा कर के मैं फैला दूँगी। इस मेज पोश को मैंने उल्टा कर लिया, मतलब जो डिज़ाइन वाली चीज़ है वो नीचे चली गई है और इसी मेज पोश के ऊपर ही हम डालने लगे। पंखा जो है तेज़ी से चला लिया, थोड़ा डाला तो मैंने देखा कि ये तो बहुत तेज़ी से भरने लगा है और मेरे बहुत सारे चिप्स रेडी हो गए हैं। तो डिसाइड किया कि क्यों ना इसको ज़मीन में डाल लिया जाए। तो वैसे तो ये चिप्स हैं ये किसी भी दुपट्टे के कपड़े में, साड़ी में पड़ जाता है, निकल आता है आसानी से। आपको मैं चप्पल पहने दिख रही होंगी दोस्तों, ये घर के अंदर वाली चप्पल है। जो हमारे टेरेस की चप्पल है या फिर बाहर जाने की है, वो घर के बाहर ही रहती है, वॉशरूम की भी अलग रहती है, तो इसीलिए हम पहने हुए हैं। फिर मैंने जो था एक एक करके डाला। अभी यही काम छत में करते तो बड़ा बवाल लगता है, क्योंकि छत में धूप बहुत है और साथ में मिट्टी बहुत पड़ी है हमारी छत में इस समय, तो इसलिए मैंने इसको सब यहीं डाल दिया। रात में देखिए पूरा रेडी हो गया है। और अब नेक्स्ट डे सवेरे ये देखिए ऑलमोस्ट ये पंखे की हवा में ही सूख गया है, काले नहीं पड़े हैं, हल्के से पीले दिख रहे हैं, वो दोस्तों आलू की क्वालिटी है। अब जो है हमारी बालकनी में थोड़ी बहुत धूप आती है तो मैं सोच रही हूँ उसी धूप में इसको डाल दें। देखिए पलट रहे हैं आराम से। तो आज जो है पूरा एक दिन दोस्तों हो चुका है और मेरे जो है ये पापड़ और चिप्स यहीं पड़े हैं। आम के पेड़ हैं तो धूप के हिसाब से मैं अपनी ये पॉलीथिन सरकाती जा रही थी। तो अब जो है मैं आपको तल के दिखाती हूँ। बिल्कुल झकाझक सफ़ेद बढ़िया दोस्तों बने हैं और बहुत पतले बने हैं ये। तो थोड़े से ही ले रहे हैं क्योंकि एक्चुअली में खाने वाले कोई है नहीं घर में, मैं ही हूँ इस समय, तो मैं अपने लिए करते, महाशय जी बाहर गए हैं, आ जाएंगे तो वो भी टेस्ट कर लेंगे इसको। तो थोड़े से पापड़ लेकर के मैं खुद ही अपने सैंपल के रूप में तल रही थी कि देखें अच्छा बना है कि नहीं। थोड़े से लाओ और उठा लेते हैं। तो ये ले जा कर के इसको अब तलते हैं। ये मेरा फ्लॉक्स का प्लांट नीचे मैं छोड़ के गई थी, इसलिए देखिए बिल्कुल बढ़िया बना रहा है।
तो यहाँ पर जो है मैंने तेल को गरम करा है, फिर गैस धीमे कर ली है और देखिए डाल करके भून रहे हैं, बिल्कुल सफ़ेद आ रहा है। अगर आप बहुत तेज़ उसमें करोगे, चिप्स पतले पतले रहते हैं, तुरंत दोस्तों लाल पड़ जाते हैं। तो ये करिए कोशिश ऑलवेज़ इसको धीमी गैस में, मतलब तेज़ आंच कर लीजिए, तेल गरम हो जाए तो धीमे करके करिए। फिर आपको लग रहा है कि इसका टेम्परेचर धीम कम हो रहा है तो फिर तेज़ कर लीजिए। तो ऐसे देखिए थोड़े से चिप्स कर लिए, सब बिल्कुल बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, काले कुछ भी नहीं पड़े हैं, जबकि बहुत कम धूप लगी है। पापड़ भी देखिए अच्छे से हो गए हैं ये। तो अगर आपकी आंच तेज़ रहेगी तो ये ज़्यादा तेज़ी से लाल पड़ जाते हैं, तो फटाफट इसको पलटिए और हटा करके रख लीजिए। थोड़ा सा इसमें टेस्ट बढ़ाने के लिए जो है चाट मसाला, काला नमक, जीरा पाउडर या लाल मिर्च डाल सकते हैं, अपने अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा डाल रही थी, इतने में माशे जी आए, थोड़ी देर में पापड़ तो उठा ही ले गए, तो चिप्स ही मेरे पास बचे थे। तो इसके बाद दोस्तों मैंने जो था थोड़े गोलगप्पे वगैरह भी बनाए थे। अब की रेसिपी शेयर नहीं करी है मैंने क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा था। ये है कि आगे कभी ज़रूर मैं इसका शेयर करूँ। छोटे छोटे मैं ऐसे ही बस बना ले रही हूँ, मैं पूड़ी इसकी छोटी छोटी बेल करके तुरंत सेक लेते हैं। तो यहाँ पर जो था सेक लिया है, ये तवे में ही रख दिया है हमने। और छोटी कढ़ाई को दोस्तों मैं यूज़ करती हूँ क्योंकि उसमें तेल थोड़ा कम लगता है। मैं जो भी चीज़ बनाती हूँ थोड़ी कम क्वांटिटी में बनाती हूँ क्योंकि आप जानते हैं हमारे यहाँ दो ही तीन लोग हैं। तो ये मेरी गुजिया यहाँ रेडी हो गई है इतनी, और ये बचा हुआ है और ये देखिए इतनी अभी सेकनी है हमको। फिर होली का दिन आया तो हम लोग जाके मस्ती मार रहे थे। फिर बाद में हमारी पूरी फैमिली यहाँ पर तो खूब मज़ा कर रहा था। हम लोग के यहाँ पर त्यौहार में बहुत मज़ा आता है क्योंकि हम सब लोग एक साथ एंजॉय करते हैं। कॉलोनी में भी था, कॉलोनी में भी खूब हम लोग ने होली खेली, लेकिन वहाँ की शूट नहीं करी क्योंकि दोस्तों वहाँ पानी आनी भी चल रहा था। यहाँ के मोबाइल में पानी वगैरह पड़ जाता है तो थोड़ी दिक्कत होती है। फिर जो था कॉलोनी में ही सबका एक साथ जो था लंच वगैरह था, तो हम सब लोगों ने लंच वहीं पर करा। फिर लौट करके आए, दो बज चुके थे, फिर खा पी करके सीधे सो गए। फिर रात में दोस्तों कोई शूटिंग नहीं करी थी, हम सब लोग रिलेटिव्स फिर एक दूसरे के यहाँ जाते हैं, सब जो कुछ भी स्पेशल बनाते हैं सब आपस में एक दूसरे के संग शेयर करते हैं। इसके बाद दोस्तों इस कदर थकान हुई कि हम आपको क्या बताएं, क्योंकि उस दिन शाम को भी काफ़ी देर तक हम लोग जगते रहे। फिर दूसरे दिन कोई भी बिस्तर से नहीं उठा, मैं तो बिल्कुल नहीं उठी, बस जो ऐसा था खाना बना करके खिलाए और बिस्तर में लेट जा रहे थे। गार्डनिंग का भी अब काम फिर से मैं शुरू करूँगी। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।